नमस्कार, स्वागत है आपका Aaj Ki Khabar में। मैं हूं आपके साथ महिमा शर्मा। रुक करते हैं अयोध्या की बड़ी खबरों की ओर। रामनगरी अयोध्या में राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर पूरे देश में उत्सव की तैयारी है। यहां तक कि पड़ोसी देश नेपाल से भी कई उपहार भेजे गए और देश के अलग-अलग राज्यों व शहरों से प्रतिष्ठित चीजें भेजी जा रही हैं। और इसी को लेकर गुजरात के सूरत शहर में दो लाख टोपियां और दो लाख राम नाम के झंडे बनाए जा रहे हैं। श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर जोरदार तैयारियां चल रही हैं। इसी बीच बता दें कि प्राण प्रतिष्ठा के आयोजन के दौरान शहर में भारी फोर्स तैनात रहेगी। साथ ही अयोध्या एयरपोर्ट में सुरक्षा के लिए एक सौ पचास से ज्यादा सीआईएसएफ कमांडो तैनात होंगे, जिसको लेकर केंद्र ने मौजू-, मंजूरी दे दी है। अयोध्या में देश भर से रामलला के लिए उपहार आ रहे हैं। इसी बीच एटा के जलेसर वासियों की तरफ से राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट को चौबीस सौ किलो का घंटा सौंपा गया। दावा किया जा रहा है कि एक ही ढलाई में बने इस घंटे की आवाज दस किलोमीटर तक जाएगी। इसके साथ ही इक्यावन किलो के सात और घंटे भी सौंपे गए हैं। घंटा लेकर अयोध्या आए पाँच सौ राम भक्तों ने कार सेवकपुरम पहुंचकर मंदिर ट्रस्ट के महामंत्री चंपत राय को यह घंटा सौंपा है। जैसे जैसे प्राण प्रतिष्ठा का दिन नजदीक आ रहा है, अयोध्या में तैयारी और जोर पकड़ रही है। देश विदेश से कई अतिथि इस मौके पर मौजूद रहेंगे। हजारों की संख्या में साधु संत भी शामिल होंगे और प्राण प्रतिष्ठा संपन्न होने के बाद सभी को भोग लगा प्रसाद वितरित करना भी एक बहुत बड़ा कार्य होगा। मिर्जापुर के देवराहा बाबा आश्रम की तरफ से एक हजार एक सौ ग्यारह मन बेसन का लड्डू, जो कि शुद्ध दे-, देसी घी से बनाया जा रहा है, उसे छोटी छावनी परिसर में तैयार किया जा रहा है, जो कि रतन लाल अग्रवाल की देखरेख में तैयार हो रहा है। दो तरह के डिब्बों में लड्डू रखकर अलग-अलग अतिथियों को दिया जाएगा। लड्डू के साथ-साथ और भी धार्मिक चीजें साथ में दी जाएंगी। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा में छत्तीसगढ़ के दो सौ चौदह लोगों को आमंत्रित किया गया है। इसमें चौसठ साधु संत और एक सौ सैंतीस श्रद्धालुओं को भी निमंत्रण दिया गया है। साथ ही इनमें दंतेश्वरी शक्तिपीठ के प्रधान पुजारी गिरीश जिया भी शामिल हैं। इसके बाद विश्व हिंदू परिषद के देश भर से चवालीस प्रांतों को अयोध्या जाने का मौका मिलेगा। बता दें कि हर दिन सिर्फ दो प्रांतों को ही बुलाया गया है। एक प्रांत से सिर्फ दो हजार कार्यकर्ताओं को शामिल होने का मौका मिलेगा। वहीं छत्तीसगढ़ से चार फरवरी को पहली विशेष ट्रेन अयोध्या के लिए रवाना होगी।
ये जो निमंत्रण हमें 22 जनवरी का मिला है श्री राम लला प्रभु श्री राम लल्ला के मंदिर के उद्घाटन के लिए, वो बड़े हर्षोल्लास का विषय है और हम हमें भी आ, बड़ी खुशी है और हम भी हर्षोल्लास से गदगद हो रहे हैं कि हमें भी 22 तारीख को रामलला के मंदिर में जाने का मौका मिलेगा उद्घाटन के लिए। राम भगवान और बस्तर का मेल कहें तो जब श्री राम चौदह वर्षों के वन पदगमन के लिए जब निकले थे तो उस समय वो दंड, ये जो बस्तर के दंड कारण है, इसमें बहुत ज़्यादा समय व्यतीत किया था। <clears throat> और यहाँ पर उनका वन।
श्री राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा में अयोध्या जाने के लिए लखनऊ से तीन रूट तय किए गए हैं, जिसमें एक रूट किसान पथ भी है, जिससे दिल्ली, बरेली, सीतापुर, लखनऊ आदि जिलों से आने वाले श्रद्धालु अयोध्या जा सकेंगे। पीडब्ल्यूडी व आउटर रिंग रोड निर्माण संस्था द्वारा किसान पथ पर भारी वाहनों को सुल्तानपुर रोड, फैजाबाद रोड, कुर्सी रोड से भैंसामऊ क्रॉसिंग होते हुए सीतापुर व अन्य जनपदों को जाने के लिए खोल दिया गया है। बता दें कि भैंसामऊ से बीकेटी थाना क्रॉसिंग तक सकरी रोड होने की वजह से भारी वाहनों के प्रवेश से कई किलोमीटरों तक जाम लगा रहता है, जिससे हादसे होते रहते हैं और कोई जिम्मेदार अधिकारी इस तरफ ध्यान देने को तैयार नहीं है। अयोध्या की खबरों में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Aaj Ki Khabar.